आपने क्या करना है परवाल पिष्टी लेनी है दस ग्रम आपने गुदंती भसम लेनी है दस ग्रम आपने शंक भसम लेनी है और पचास ग्रम आपने संजीवनी बटी लेनी है पचास ग्रम आपने लेना है जी मलठी का चुब दन बचे और दन बचे रोग समूल न सजाए मेरे भारत वास्यों देश का ओशद खाएं मैं आपका दोस्त वैद्य देवन शर्मा आयर वेद्धिक हेल्थ टिप्स में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आज का जो टोपिक है वो है पुराने बुखारों का हो जाना उसका इलाज ना होना तरह तरह की दवाईयां खाना फिर भी उसका इलाज ना होना उसके लिए मेरा अक्षीरी जोग जो मैं त्यार कर रहा था मेरे मन में आया कि मैं अपने दोस्तों को भी है जोग शेर कर दूँ उसके लिए भहुत असान फर्मूला है आप किसी वैद हकीम से त्यार करवा करके उसके प्रयोग करें और बढ़िया इसका रजलिना है आपने क्या करना है परवाल पिष्टी लेनी है 10 ग्रम आपने गुदंती भसम लेनी है 10 ग्रम आपने शंक भसम लेनी है और 50 ग्रम आपने संजीवनी बटी लेनी है 50 ग्रम आपने लेना है जी मलठी का चुपड़ यह आपका फार्मूल्ले का योग त्यार है आपने क्या करना प्रेंट रहे पेले सबीस्टी के से आपने चीज टालनी है मुलठी का चुब्ड, उसकी भी की बीच प्रेंड करनी है फिर दो की दिन मन्द मंद बुखार रहता है वो चंद दिनों में आपका शमाथ हो जाएगा इसि प्रकार से हमारी नुकष अयविदिक बताए जाते हैं आप को घरेलु नुकष बताये जाते हैं और हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा करें लाइक करें सस्क्राइब करें